दर्शकों, आज हम बात करेंगे कि अगर शुक्र आपके जन्मपत्री में नीच के होकर बैठे हैं तो आपके व्यक्तित्व पर, व्यवहार पर, संतान पर, धन पर, भौतिक सुख पर, यानी बहुत सी महत्वपूर्ण परिस्थितियों में, महत्वपूर्ण जगहों पर क्या-क्या प्रभाव डालते हैं। और उससे भी महत्वपूर्ण जानकारी यह है कि इसके अंतर्गत आपको क्या नहीं करना चाहिए, यानी नीच के शुक्र वालों को इन सब बातों का ध्यान अवश्य रख लेना चाहिए, नहीं तो थोड़ी सी दिक्कतें अधिक आ जाती हैं। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं और जानते हैं इस विषय के बारे में। मैं astrologer Shailesh Jain आपका अपने चैनल पर स्वागत करता हूं। दर्शकों, जब आपके नीच के शुक्र होते हैं तो सबसे पहले एक बहुत सामान्य बात बताता हूं कि शुक्र कन्या राशि में अगर कुंडली में बैठे हैं ना दर्शकों, अर्थात वो नीच के हैं, यानी अगर छह नंबर में शुक्र स्थित हैं अर्थात वो नीच के हैं। अब उससे होगा क्या? दर्शकों, कई बार जिंदगी में हमें ये सिखाया जाता है कि प्लानिंग करो, प्लानिंग के अनुसार जिंदगी को चलाओ, क्योंकि अगर आप प्लानिंग करेंगे तभी जिंदगी में तरक्की होगी। परंतु नीच के शुक्र वालों के लिए थोड़ा सा इस मामले में थोड़ी सी विभिन्नता अधिक है। जिंदगी में हम अक्सर अपनी पर्सनल लाइफ को लेके भी प्लानिंग करने की कोशिश करते हैं और प्रोफेशनल लाइफ को भी। नीच के शुक्र वालों का पर्सनल लाइफ में प्लानिंग करने का मतलब कुछ गड़बड़ हो जाना होता है, अर्थात प्लानिंग से कुछ नहीं होने वाला। नीच के शुक्र वालों, आपको पर्सनल लाइफ में आप जो प्लानिंग करेंगे ना, बिल्कुल उसके विपरीत परिस्थितियां चली जाएंगी। कहने का मतलब ये रहा कि नीच के शुक्र वालों को तो अपनी ज़ाती ज़िंदगी के अंदर, अपनी पर्सनैलिटी के अंदर थोड़ा सा ऐसा होना चाहिए कि जो व्यक्ति स्थितियों के अनुसार स्वयं को बदल सके तो बहुत फ़ायदा होगा। अगर आप बहुत ज़्यादा पर्सनल लाइफ में प्लानिंग कर रहे हैं कि आने वाले तीन वर्ष में हम इस तरह से अपने करियर को इस्टेब्लिश कर लेंगे, करियर बोला है पर बात हो रही है पर्सनल लाइफ की। क्यों? कि हमें पर्सनल लाइफ में अपने आप को ऐसे रखना है, अभी हमें अपने आप को मित्रों के साथ ज़्यादा समय नहीं बिताना है, हमें स्वयं पर बहुत नियंत्रण रखना है, हमें स्वयं को बदलना है। यानी पर्सनल लाइफ के अंदर बहुत ज़्यादा प्लानिंग अच्छा रोल नहीं प्ले करती। तो क्या आप प्रोफेशनल लाइफ में भी ना करें? बिल्कुल कीजिए। नीच के शुक्र वाला जब प्रोफेशनल लाइफ में प्लानिंग करता है ना, तो बहुत कमाल करता है। कहने का तात्पर्य यह है दर्शकों कि आपकी पर्सनल लाइफ प्लानिंग के अनुसार नहीं चलने देंगे नीच के शुक्र, परंतु ये आपके दिमाग पर प्रोफेशनल में, करियर में, एजुकेशन में बहुत अच्छा रिजल्ट देते हैं।
आप जब वहाँ पर प्लानिंग करते हैं ना तो लोग देख के अचंभित होते हैं कि क्या आप वही व्यक्ति हैं जो पर्सनल लाइफ में भी हैं, क्योंकि पर्सनल लाइफ में तो कभी-कभी नीच के शुक्र आपसे थोड़ा सा क्रोध भी अधिक करवा देते हैं। रहा नहीं जाता आपसे कि कोई बात गलत हो रही है तो थोड़ा चुप हो जाएं। जी नहीं, हम तो तुरंत ही बोलेंगे क्योंकि हमारा है नीच का शुक्र। बस यही नहीं करना है। पर्सनल लाइफ के अंदर, सोशल लाइफ के अंदर थोड़ा सा चीज़ों को लेट गो भी करना सीखिए, नहीं तो फिर कुछ दिक्कतें आएंगी। जैसे कि नीच के शुक्र आपके पारिवारिक जीवन में थोड़े से मतभेद अधिक करवा देते हैं। ये परिवार क्या है? एक वो परिवार होता है जिसमें हमने जन्म लिया और एक वो परिवार होता है जो हम स्वयं बनाते हैं, यानी जीवन साथी और संतान वाला परिवार। पहले उस परिवार की बात करते हैं जिसमें हमने जन्म लिया। तो नीच का शुक्र अपने इस परिवार में हमारे संबंध बड़े प्यारे रखता है, परंतु फिर भी मतभेद क्यों करवा देता है? इसलिए मतभेद करवा देता है क्योंकि आप सब में, यानी सभी व्यक्तियों में उनकी गलतियां उन्हें गिनवाते रहते हैं। आप समय का इंतज़ार नहीं करते, जिसने जो गलती कर दी उसी समय बोल देते हैं एक सलाह के रूप में कि आपको तो ये नहीं करना चाहिए था, आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए, आपको इतनी सी बात समझ नहीं आई। यानी आपके इस व्यवहार के चलते आपकी पर्सनल लाइफ में उस परिवार के साथ थोड़े बहुत झगड़े हो जाते हैं। पर क्या इसका यह मतलब निकालें कि संबंध टूट जाएंगे? बिल्कुल नहीं, संबंध नहीं तोड़ते आप। नीच के शुक्र वाले इस मामले में बड़े पक्के होते हैं कि हम अपने रिलेशनशिप्स को कंटिन्यू करें। अच्छा, रिलेशनशिप से एक बात याद आई दर्शकों कि नीच के शुक्र के लिए कभी-कभी लोग कहते हैं कि ये लोग प्रेम संबंधों में अच्छे नहीं होंगे। आऊँगा उसके बारे में भी बात करूँगा, पहले अपनी पहले वाली बात को तो कंप्लीट कर लूँ कि वो जो परिवार था जो हमने खुद बनाया, क्या वहाँ पर भी हमारे मतभेद होंगे? वहाँ पर नीच के शुक्र ये कहते हैं कि ज़्यादा प्लानिंग मत करो, जैसे मैंने शुरुआत में कहा। आप अपने जीवन साथी को लेके बड़े लंबे लंबे ख्वाब देखते हैं, कभी-कभी घबरा भी जाते हैं कि भाई नीच का शुक्र है तो क्या हमारा जीवन साथी हमें खराब मिलेगा। यहाँ पर आपका जीवन साथी कहीं ना कहीं समाज से थोड़ा हटकर तो होता है। कहने का तात्पर्य ये रहा कि उसको ऐसे कह सकते हैं कि वो अब आपकी कमियां गिनाने वाला व्यक्ति हो सकता है।
गिनाएगा तो घर में ही, घर में ही बताएगा आपको कि आपकी ये कमियां हैं, क्योंकि आपने जो अभी पूरी ज़िंदगी दूसरों की कमियां गिनवाई हैं ना, अब आपका जीवन साथी आपकी कमियां गिनवाएगा और आप सुनेंगे भी। क्यों? क्योंकि नीच का शुक्र है। तो आपको क्या नहीं करना चाहिए? आप जिस तरह की अलग व्यवस्था अपने दिमाग में लेके चलते हैं ना जीवन साथी को लेके, वो नहीं करना चाहिए। आपकी पर्सनल लाइफ थोड़ी सी डिफरेंट ट्रैक पर जाएगी, पर आप उसे अच्छे से बैलेंस कर लेंगे, क्योंकि यह काबिलियत भी नीच का शुक्र ही देता है। अब इसी बात से संबंधित दर्शकों ये कहना चाहूँगा कि आपके कार्य क्षेत्र में यानी करियर में भी कभी-कभी इस तरह के मनमुटाव हो जाते हैं, परंतु क्या मनमुटाव होते हैं उसे समझाने के लिए एक बात कहता हूँ कि नीच का शुक्र आपका रिलेशनशिप किसी के साथ बहुत लंबा चलाता है, यानी आप उसके साथ मिलके बहुत अच्छी पार्टनरशिप कर रहे होते हैं या एसोसिएशन कर रहे होते हैं, यानी दोनों लोग मिलके अपने आप को मार्केट में स्थापित कर चुके होते हैं। ऐसी परिस्थितियों में कभी-कभी बिना किसी वजह एक बहुत बड़ा मनमुटाव हो सकता है। अब जब ऐसा होगा तो आपके दिमाग में आएगा कि नीच का शुक्र है ना, इसलिए हमारे रिलेशनशिप चलते नहीं। बिल्कुल गलत बात। आपका ये जो मनमुटाव आएगा इसे नेगेटिव मत लीजिए, क्योंकि उसके बाद एक नई शुरुआत होगी और जो उससे भी ज़्यादा बेहतर होगी। तो समझ रहे हैं दर्शकों, नीच का शुक्र कभी-कभी आपको एक डाउट में डाल देता है कि आप रिश्ते नहीं निभा सकते। ऐसा नहीं है। मानता हूँ आप गलतियां बता देते हैं सामने वाले के मुंह पर, परंतु इसका मतलब ये नहीं है कि आप रिश्ते नहीं निभा सकते। इसलिए प्रोफेशनल करियर में जिसको भी इस तरह का कभी झटका लगा हो, बताइएगा कि हमारा इतने वर्षों का साथी छोड़कर चला गया, पर क्या उसके बाद सही में नई अपॉर्चुनिटीज़ यानी न्यू अपॉर्चुनिटीज़ आई या नहीं आई? क्योंकि आपके कमेंट से हमें तो गाइडेंस मिलती ही है, साथ में हमारे अन्य दर्शकों को भी बहुत जानकारी मिलती है। अब जानकारी में ही बात आगे बढ़ाते हैं दर्शकों, और आपके इमोशंस की बात करते हैं कि नीच का शुक्र सही मायने में प्रेम संबंध, लव लाइफ, मैरिज लाइफ, इन सब में कैसा रहता है। देखिए दर्शकों, इमोशनल तो बहुत बनाता है आपको, पर साथ के साथ एक बात कहूँगा, आपको थोड़ा बहुत अपने व्यक्तित्व में एक बदलाव कर लेना चाहिए। यानी क्या नहीं करना चाहिए, आप ना दूसरों के झगड़ों में घुस जाते हो, यानी दूसरों के लिए लड़ना शुरू कर देते हो, और यह भी नहीं देखते हैं कि उस समय एक सीमा बना के रखें। यानी नीच का शुक्र आपको इतना जोश दिला देता है, इतना जोश दिला देता है, जिसके कारणवश इमोशनल पराकाष्ठा हो जाती है।
सामने वाला इतना लड़ना भी नहीं चाह रहा, अपनी बात कहना भी नहीं चाह रहा, और आपने उसकी सारी बात किसी और को कह दी लड़ते लड़ते, जो उसने कभी पर्सनली आपको बताई होगी, क्योंकि गुस्से में आप कह रहे हैं कि आज तो मैं तुम्हारा साथ दे के ही रहूँगा या दे के ही रहूँगी। यही कहना चाह रहा हूँ, थोड़ी सी सीमा बांधिए। तो दर्शकों, नीच के शुक्र में क्या नहीं करना है, ज़्यादा इमोशनल नहीं होकर ज़्यादा इमोशनली किसी के लिए लड़ाई नहीं करनी है। इमोशंस रखिए, ज़्यादा शब्द का ध्यान रखिए। और इसीलिए अगर आपसे कोई कहता है कि आपकी लव लाइफ अच्छी नहीं होगी, आपकी मैरिड लाइफ अच्छी नहीं होगी क्योंकि नीच के शुक्र हैं, बिल्कुल गलत बात। आप तो सेक्रीफाइसिंग नेचर के हैं, आप बिल्कुल लव लाइफ में अच्छे रहेंगे, आपकी मैरिड लाइफ भी अच्छी रहेगी। ऐसा नहीं है कि नीच के शुक्र हैं तो वैवाहिक जीवन अच्छा नहीं बीतेगा। बस दूसरों में मुंह पर गलती कहना बंद कर दो। सही बताऊं दर्शकों, थोड़ा सा डिप्लोमेसी तो चाहिए। नीच का शुक्र आपसे यही करवाना चाहता है कि कभी-कभी थोड़ा सा चाशनी में घोलकर बोल देंगे तो क्या बुराई है। अच्छा दर्शकों, एक बात याद आई कि आप अगर कई बार ये देखना चाहें कि आपके कुछ अन्य ग्रह भी हैं जो उच्च के भी हैं और नीच के भी हैं, या फिर यही देखना चाहें कि उच्च के ग्रह वालों को क्या नहीं करना चाहिए सामान्यतः, या नीच के ग्रह वालों को, तो ऐसी परिस्थिति में आ जाइए ना हमारी उस प्लेलिस्ट पर जो उच्च और नीच के ग्रहों से संबंधित है। उसी प्लेलिस्ट में ये वीडियो भी जुड़ जाएगी, परंतु वहाँ अन्य जानकारियाँ भी हैं। और अगर आपको अपनी कुंडली के अनुसार कुछ देखने को मिले, पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा दर्शकों। अब बात को आगे बढ़ाते हैं और धन की बातें करते हैं कि क्या नीच का शुक्र पैसे पर भी इफेक्ट डालता है। दर्शकों, सामान्यतः नीच का शुक्र अर्निंग देता है, लेकिन झटका ज़रूर देता है। आप कहेंगे आचार्य जी ज़िंदगी में झटका किसको नहीं मिलता? आपको ज़रा जोर से ही झटका लगता है। वो कहते हैं ना कि जोर का झटका धीरे से लगे, ऐसा नहीं है। आपको जोर का झटका जोर से ही लगेगा। अंततः आपको पैसे की बहुत ज़्यादा वैल्यू दिखा देता है नीच का शुक्र, क्योंकि उसके बाद फिर आपके व्यक्तित्व में बड़ा निखार आता है। उससे पहले कभी-कभी थोड़ा बहुत आप कुछ चीज़ों में गड़बड़ी कर बैठते हैं, लेकिन ज़िंदगी का वो झटका फिर पूरे जीवन भर नहीं भूलते। और बड़े कमाल की बात है, उसके बाद दोबारा ऐसा झटका नहीं लगता है। यहाँ पर तो मैं अभी सिर्फ नीच के शुक्र की यही परिभाषा बता रहा हूँ कि आपकी कुंडली में एक बार ऐसा डाउनफॉल आएगा ही आएगा। किसी की ज़िंदगी में आया हो तो बताइएगा कि हाँ, नीच के शुक्र ने हमें बेसिकली कुछ पल के लिए ही, कुछ महीनों के लिए ही एकदम से कर्जे में भी डुबो दिया या फिर सड़क पर लाकर खड़ा कर दिया। लेकिन वही नीच का शुक्र क्या आपको मकान देगा?
गाड़ी देगा, पैसा देगा, यानी भौतिक सुख देगा। अब जिस समय ऐसा दौर चल रहा होता है ज़िंदगी का, तो दर्शकों मन में आता है कि अपनी ज़िंदगी तो ख़त्म, कुछ नहीं होने वाला हमारा। और देखिए बड़े कमाल की बात, उसके बाद अनएक्सपेक्टेडली यही नीच का शुक्र गाड़ी, मकान, भौतिक सुविधाएं देता है, जिसे देख देख कर आपके चाहने वाले खूब जेलस होते हैं। पर आपको उस समय थोड़ा नियंत्रण रखना है। मैंने कहा ना, क्रोध में बोलना नहीं है, इमोशंस में बोलना नहीं है। आपके चाहने वाले यही सोचते रह जाएंगे कि इसकी तो बहुत बुरी हालत हो गई थी, ये सब कैसे आ गया, कहाँ से आ गया, कुछ गलत कार्य तो नहीं करने लगा ये व्यक्ति। अब उन्हें क्या बताएं कि आपकी कुंडली में नीच का शुक्र है जो एकदम से अपना आशीर्वाद आपके ऊपर लेके आता है। सिर्फ इसलिए ही उसने झटका दिया था कि थोड़ा सा आपको वैल्यू ज़्यादा पता लग जाए कुछ रिश्तों की, कुछ साथियों की और पैसे की। तो अंततः दर्शकों, अब कंक्लूजन के फॉर्म में बताऊंगा कि नीच के शुक्र वालों को क्या नहीं करना चाहिए। ज़्यादा इमोशनल होके गुस्सा नहीं, या इसे अपोजिट तरह से बात करते हैं कि क्या कर लेना चाहिए। दर्शकों, आपको ना इंडिपेंडेंट वर्किंग लाइफ की तरफ जाना चाहिए। इवन अगर आप जॉब में भी हैं तो ऐसी जगह काम धंधा ढूंढिए जहां पर थोड़ी सी आपकी इंडिपेंडेंस हो। ऐसा इसलिए बोला दर्शकों क्योंकि नीच का शुक्र आपको बोलने की क्षमता कार्यशैली में बहुत अच्छी देता है। आप अपने काम में बहुत परफेक्ट होते हो, बस पर्सनल लाइफ में थोड़ी सी मात खा जाते हो, लेकिन यही इंडिपेंडेंट लाइफ आपको करियर में बहुत अच्छा, सही कह रहा हूँ, बहुत अच्छा सोशल नेटवर्किंग बना के देती है। और ये सोशल नेटवर्किंग के थ्रू आप अपने काम में अपनी एक बहुत अच्छी पब्लिक इमेज बना लेते हैं। अब ये पब्लिक इमेज क्या होती है, देखिए ना, ज़रूरी तो नहीं कि पब्लिक आपकी पर्सनल लाइफ को भी जानती हो, तो जो आपकी पर्सनल लाइफ में टकराव चल रहे हैं ना, उन्हें कभी बाहर मत आने देना, नहीं तो नीच का शुक्र सब गड़बड़ कर देगा। इसीलिए कह रहा हूँ कि अपनी पब्लिक लाइफ अलग और पर्सनल लाइफ अलग। पर्सनल लाइफ में प्लानिंग से कुछ नहीं होगा, पब्लिक लाइफ में प्लानिंग से बहुत ज़बरदस्त इमेज बना लोगे नीच के शुक्र वालों। तो अंततः क्या करें, संयम रखिए, यानी कि पेशेंस बहुत ज़्यादा रखिए। नीच का शुक्र बार बार आपको क्रोध दिलवाता है, इमोशन से भरवा देता है। और अंततः डिप्लोमेसी रखिए। जानते हैं ना डिप्लोमेसी, जहाँ पर तुम भी ठीक, हम भी ठीक, समय भी ठीक, जो गलती है वो तो बस पता नहीं किसकी है, पर आपकी और हमारी गलती नहीं है। तो ऐसी डिप्लोमेसी रख के चलेंगे ना, फिर तो आप नीच के शुक्र का बहुत बहुत ज़्यादा भरपूर प्रयोग कर पाएंगे। तो दर्शकों, जिसको मेरी ये बातें थोड़ी बहुत भी समझ में आई हों, बता दीजिएगा कमेंट बॉक्स में। साथ में इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। दर्शकों, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।